Hello students, कैसे हैं आप सब। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वर्कशीट। आज की वर्कशीट आपकी वर्कशीट नंबर आंकलन कार्यपत्रिका एट है और तिथि है तीन दिसंबर और विषय है हिंदी। सब क्लास है आपकी सिक्स्थ और विषय यहाँ पे आपको अपना नाम और यहाँ पे आपको अपने टीचर का नाम लिखना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आगे चलते हैं। देखिए क्या दिया गया। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे पूछे गए प्रश्नों के उत्तर निर्देशानुसार लिखिए। प्रश्न एक से चार तक प्रत्येक अंक, प्रत्येक प्रश्न जो है एक अंक का है। ठीक है, पाँच और छः दो अंक के हैं और सात से लेकर दस तक कितने अंक के हैं बच्चों, दो तीन अंक के। ठीक है, एक से चार तक एक अंक के, चार पाँच और छः दो अंक का, सात आठ नौ दस ये तीन अंक के हैं। अब आगे चलते हुए पढ़ते हैं। प्रयोग प्रयोग ऐतिहासिक प्रयोग ऐतिहासिक मानव ने सबसे पहले चित्रों के जरिए अपने भाव व्यक्त किए, जैसे पक्षियों, पशुओं, आदमियों आदि के चित्र। इन चित्र संकेतों के बाद में भाव संकेत अस्तित्व में आए, जैसे एक छोटे वृत्त के चहु के चहु और किरणों के द्योतक रेखाएं खींचने पर एक सूर्य का चित्र बन जाता है। बाद में यही चित्र ताप या धूप का द्योतक बन जाता है। इस तरह अनेक भाव संकेत अस्तित्व में आए। तब जाकर काफ़ी काफ़ी बाद में आदमियों आदमी ने अक्षर की खोज की। अक्षरों की खोज के सिलसिले को शुरू हुए शुरू हुए मुश्किल से छः सा छः हज़ार साल हुए हैं। केवल छः हज़ार साल अक्षरों की खोज के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई। आदमी अपने विचार और अप, और अपने हिसाब किताब को लिख कर रखने लगा। तब से मानव को सभ्य कहा जाने लगा। क्या कहा जाने लगा बच्चों? सभ्य। आदमी ने जब से लिखना शुरू किया तब से इतिहास आरंभ हुआ। कब से इतिहास आरंभ किया? जब से इंसान ने, आदमियों ने लिखना शुरू किया। किसी भी कौम या देश का इतिहास तब से शुरू होता है जब से आदमियों ने लिखे हुए लेख मिलने लग जाते हैं। इस प्रकार इतिहास को शुरू हुए मुश्किल से छः हज़ार साल हुए हैं। उसके पहले के काल को प्रयोग ऐतिहासिक काल यानी इतिहास के पहले का काल कहते हैं। अतः हम देख देखते हैं कि यदि आदमी अक्षरों की खोज नहीं करता तो आज हम इतिहास को ना जान पाते। हम यह नहीं जान पाते कि पिछले कुछ हज़ार सालों में आदमी किस प्रकार रहता था, क्या क्या सोचता था, कौन कौन राजा हुए इत्यादि। अक्षरों की खोज मनुष्य की सबसे बड़ी खोज है। अक्षरों की खोज करने के बाद ही मनुष्य अपने विचारों को लिख कर रखने लगा। इस प्रकार एक पीढ़ी के ज्ञान का इस्तेमाल दूसरी पीढ़ी करने लगी। अक्षरों की खोज करने के बाद पिछले छः हज़ार सालों में मानव जाति का तेजी से विकास हुआ। यह महत्व है अक्षरों का और उनसे बनी हुई लिपियों का। अतः हम सबको अक्षरों की कहानी मालूम होनी चाहिए। आज जिन अक्षरों को हम पढ़ते या लिखते हैं वे कब बनाए गए, कहाँ बनाए गए और किसने बनाया, यह जानना ज़रूरी है भी। तो चलिए बच्चों अब प्रश्नों के उत्तर देते हैं। सूर्य का पर्यायवाची, तो सूर्य का पर्यायवाची होगा बच्चों सूरज। ठीक है, सूरज लिख सकते हो आप। वृत्त का तद्भव शब्द, तो वृत्त का तद्भव होगा गोल।
ठीक है। मनुष्य का समानार्थी आप लिख सकते हो मानव, ठीक है। और सभ्य का विलोम असभ्य, क्या लिखोगे? असभ्य। अब आगे चलते हैं। आगे है गद्यांश में से संज्ञा चुनकर लिखिए। संज्ञा चुनकर लिखना है तो संज्ञा में आप लिख सकते हो मानव, ठीक है, मानव लिख सकते हो आप, अक्षर लिख सकते हो। अब आगे चलते हैं, गद्यांश में कोई एक विशेषण ढूंढ, विशेषण चुनकर लिखिए, तो विशेषण आप लिखोगे सभ्य, ठीक है। गद्यांश के अनुसार किसी भी देश का इतिहास कब से शुरू होता है? इतिहास के बारे में तीन वाक्य लिखिए। तो गद्यांश के अनुसार किसी भी देश का इतिहास तब से शुरू होता है जब से आदमियों ने, आदमियों के लिखे लेख एक दूसरे से मिलने लगते हैं। मतलब कि जब से आदमियों ने लिखना सीखा तब से जो है देश का इतिहास शुरू होता है। लगभग छः हज़ार साल से इतिहास में हम कई चीज़ों के बारे में जानते हैं। इतिहास एक रोचक विषय है। इतिहास के से बीते समय के बारे में पता चलता है। तो ये तीन बातें हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गद्यांश के अनुसार भाव संकेत किस के बाद अस्तित्व में आए? चित्र द्वारा इनका विकास कैसे हुआ? ठीक है, गद्यांश के अनुसार भाव संकेत किसके बाद अस्तित्व में आए? तो आप लिखोगे गद्यांश के अनुसार भाव संकेत चित्र संकेत के बाद आए। किसके बाद आए? चित्र संकेत के बाद। देखिए यहाँ पर लिखा है चित्र संकेत के बाद, ठीक है। तो आप लिखोगे गद्यांश के अनुसार भाव संकेत चित्र संकेत के बाद अस्तित्व में आए, ठीक है। उसके बाद जैसे एक छोटे वृत्त के चहु और किरणों दयों तक रेखाएं खींचने पर सूर्य का चित्र बन जाता है, तो ये सारा आंसर में लिखोगे, ठीक है ना। अब आगे गद्यांश के अनुसार मानव, गद्यांश के अनुसार मानव को सभ्य कब से माने, मान, कहा जाने लगा? मानव विकास के बारे में लिखिए। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों आपका कि गद्यांश के अनुसार मानव, आपका इसका आंसर जो है गद्यांश के अनुसार मानव ज, मानव जब से विचारों का या विचारों या हिसाब किताब का को लिखकर रखने लगा, जब से उसे सभ्य कहा जाने लगा। मानव ने सबसे पहले अक्षरों की खोज की, फिर धीरे धीरे गांव में रहना शुरू किया और जानवरों को पालना शुरू किया। लास्ट क्वेश्चन आपका है, आदमी के लिखे हुए लेख कब से मिलने लगे? अक्षरों के बारे में तीन वाक्य लिखिए। इसका आंसर है आदमी के लिखे हुए लेख तब तक, तब से मिलने लगे, यहाँ पे तक नहीं आएगा, लेख तब क्या आएगा यहाँ पे, तब से मिलने लगते हैं जब से देश का इतिहास शुरू होता है। अक्षर हमारे आसपास हैं, हमें अक्षर अपनी किताबों में, अखबार आदि में देखने को मिलते हैं। अक्षर का बहुत महत्व है। तो बच्चों ये था आपका लास्ट क्वेश्चन का आंसर। तो बच्चों ये थी आपकी आज की वर्कशीट। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसे लगे। मिलता है बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।